हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग कुछ और जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करते हैं python में। उससे क्या होगा कि जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट आपने अभी तक पढ़ा है python programming language की हिस्ट्री में और सारी चीज़ें जैसे टपल्स वगैरह और डिक्शनरी वगैरह आपने पढ़ा है Data Types में, वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। तो मान लीजिए जैसे क्वेश्चन नंबर वन हम लोग लेते हैं, तो सपोज कीजिए क्वेश्चन नंबर वन, ये क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है कि what is the output of the following program, what is the output of the following program. ठीक है, अब प्रोग्राम में इन्होंने क्या दिया हुआ है कि प्रिंट, ठीक है, और फिर डबल कोट्स में पी क्यू आर और सेपरेटर में दिया हुआ है इक्वल टू साइन, यानी कि इन्होंने कमांड दिया हुआ है इस तरह से प्रिंट, ठीक है, फिर डबल कोट्स में दिया है पी, फिर डबल कोट्स में क्यू, फिर डबल कोट्स में आर, और सेपरेटर को जो डिफाइन किया है वो इस तरह लिखा है सेप इक्वल टू और यहाँ पे दिया है इक्वल टू। ठीक, अब इसका जो हम आउटपुट देखेंगे इस प्रोग्राम का, तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका जो आउटपुट आएगा वो आएगा आपका P, फिर सेपरेटर क्या है इक्वल टू साइन, तो P equal to Q equal to R। ठीक है, तो इसका जो आउटपुट होगा वो होगा आपका सॉल्यूशन, यहाँ पे आप लिख सकते हैं आउटपुट होगा इसका P equal to Q equal to R। ठीक, अब नेक्स्ट ऐसे ही क्वेश्चन कीजिए, question number two. Question number two में क्या दिया हुआ है कि replace X in the following program, replace X in the following program such that the output is, such that the output is, output हमें क्या चाहिए, P Q R, P Q R, फिर हैश का साइन और फिर आ गया आपका पी क्यू आर। ठीक है, इस तरह हमें x को रिप्लेस करना है। कमांड क्या है, ये है print P Q R comma X और फिर दिया है प्रिंट।
P Q R. तो हमें x को इस तरह रिप्लेस करना है ताकि हमें फाइनल आउटपुट जो है वो इस तरह मिले। तो अगर हमें इस तरह रिप्लेस करना है तो हमें x को किससे रिप्लेस करना होगा, सिंपली आपको ये इंक्लूड करना होगा कि एंड इक्वल टू, ठीक है, यहाँ पे आपको ये लाइन इंक्लूड करना होगा। सॉल्यूशन में लिखिए, आपको लिखना होगा एंड इक्वल टू, और इक्वल टू में आपको क्या डिफाइन करना पड़ेगा, हैश साइन। तो इस तरह आप कर देंगे तो जो फंक्शन का जो आउटपुट है पी क्यू आर, फिर आ जाएगा आपका हैश और फिर आ जाएगा आपका पी क्यू आर। तो जो रिक्वायर्ड आउटपुट है वो हमको मिल जाएगा। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर थर्ड में आ जाइए। इसमें क्या दिया है कि what is the output of the following program, what is the output of the following program if the input is, if the input is 7.5। ठीक है, अब इसमें मान लीजिए आपको अगर हम कमांड जो इसने दिया हुआ है, ये दिया हुआ है देखिए C G P A, C G P A is equal to लिखा है इनपुट और यहाँ पे लिखा है enter your C G P A, C G P A, ये कॉलन लगा दिया आपने और यहाँ पे कोट्स क्लोज ये। अब यहाँ पे परसेंटेज तो आपने लिखा P E R C is equal to ten into C G P A, ठीक है, ये हो गया। अब प्रिंट हमने लिख दिया प्रिंट और परसेंटेज यानी पी ई आर सी। ठीक, ये क्वेश्चन है। अब इसके जो मल्टीपल आंसर दिए हुए हैं वो हमको दिया हुआ है, देखिए पहला तो दिया आंसर ए दिया है कितना 75, बी में दिया है एरर, सी में दिया है 7.57, 0.57, 0.57, ऐसे 7.57, 0.57, 0.57, 0.57, 0.57 और इस तरह।
और लास्ट जो चॉइस दिया आंसर का वो दिया है 75.0। अब इसमें आप देखिए कि कौन सा आंसर सही होगा इस केस में, तो इसमें आपका आंसर जो सही होगा वो होगा सी वाला। ठीक, यहाँ पे आप लिख सकते हैं आंसर सी इज करेक्ट। मतलब आप यहाँ पे seven point five seven point five seven ये आपका आएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और फिर लास्ट में पॉइंट फाइव, यानी ये जो आएगा आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये ये है आंसर सी और यही आंसर सही होगा। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे दिया है what is the output of the following program, output of the following program. ठीक, अब प्रोग्राम क्या दिया है, t इक्वल टू कोट्स लगाया one comma one plus one one plus one, ये हो गया, फिर कॉमा लगाया, फिर one plus one plus one, ठीक है, और सिमिलरली फिर one plus one plus one plus one, ठीक है, ये दिया हुआ है टी, और क्या क्या रहा, प्रिंट करिए, print T square bracket two, इसको हमें प्रिंट करना है। अब इसके जो आंसर दिए हुए हैं ऑप्शन में वो दिया हुआ है, ए दिया है वन वन वन, बी दिया है कोट्स में थ्री, सी दिया है थ्री और डी दिया है वन वन वन। ठीक है, अब इसमें क्या होगा कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा, तो यहाँ पे आप सोल्यूशन में लिख सकते हैं कि इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ये डी वाला, यानी आंसर डी इज correct. तो इस तरह से अगर आप छोटे छोटे स्टेटमेंट बना के एग्जीक्यूट करके आप देखेंगे तो उससे क्या होगा कि आपका फंडामेंटल एकदम क्लियर रहेगा और फिर बड़े प्रोग्राम को लिखने में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब उसके बाद एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। मान लीजिए हमने कहा क्वेश्चन नंबर फाइव से हमने यहाँ पे लिखा क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें क्या दिया है, replace x in the following program such that the output is six. इसमें हमें क्या करना है, हमें रिप्लेस करना है, replace x in the following program such that the output is six. अब प्रोग्राम क्या दिया है, ये दिया है M zero colon zero comma one colon one comma two two four comma three two nine four two sixteen. ठीक, फिर एम एक्स कितना दिया है, एम एक्स दिया है नाइन, फिर एम फाइव दिया है ट्वेंटी फाइव और फिर प्रिंट लेंथ ऑफ एम। ठीक है, तो अब इसका जो इस प्रोग्राम का जो आउटपुट होगा उसके लिए उन्होंने चार ऑप्शन दिए, ए बी सी डी। ठीक है, कि एक्स को किससे रिप्लेस करें, तो ए में कह रहा है फाइव से, बी में कह रहा है सिक्स से, सी में कह रहा है सेवन से और डी में कह रहा है ट्वेल्व से। अब इसका आप सॉल्यूशन जब निकालेंगे तो इसमें जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ये, आंसर ए इज करेक्ट। मतलब x को आप फाइव से रिप्लेस करिए तो आपको आउटपुट जो है यहाँ पे वो सिक्स मिल जाएगा। ठीक, तो ऐसे ही छोटे छोटे प्रोग्राम जो है जब आप बना के इसको प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है python programming का जो अभी तक आपने पढ़ा है वो एकदम क्लियर आ जाएगा, क्लियर हो जाएगा। और कोई डाउट्स या कंफ्यूजन आता है तो आप उसको कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। और अगर वीडियो कॉन्सेप्ट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.